हम अभी इस वक्त राजनिवास में LG हाउस में बैठे हैं मैं हूँ मेरे साथ गुपाल राई जी, मनीश सोधिया जी और सेफिंदर जैन जी तीन मंत्री गण हैं हम लोग कल शाम को साड़े पांच बजे LG हाउस आये थे, LG साबसे हम लोग मिले थे मोटे मोटे तौर पे हमारी दो मांगे हैं, तीन मांगे हैं एक तो ये की पिछले चार महीने से दिल्ली के आये सफसरों ने हड़ताल करक्खिये, आंशिक हड़ताल है वो लोग किसी मीटिंग में सरकारी मीटिंग में नहीं आते, किसी मंत्री के फोन का जवाब नहीं देते, फोन में उठाते, मैसेज का जवाब नहीं देते बस जो बहुत ज़रूरी फाइले हैं वो निप्टा देते हैं के, बाकि कोई स्कूल, कॉलेज, अस्पताल, कोई दोसरे और कोई काम नहीं कर रहे हैं इसकी वज़े से दिल्ली के लोगों का काम बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रहा है अभी गर्मी के छुटियों के दौरान सारे स्कूलों में वाइट वाश होनी थी वो काम रुका हुआ है प्राइवेट स्कूलों को EWS का पैसा जाना था वो रुका हुआ है सिगनेचर ब्रिज में आखरी इंस्टॉल्मेंट का पैसा जाना था वो रुका हुआ है मुहला क्लिनिक रुक गए हैं अनुथरेज्ट कॉरोनियों में सडक नालियां बनने का काम रुक गया है बहुत सारे काम प्रभावित हो गया है तो हमने लगी साब को कई बार लिखा अबे तक हमने कई बार मैं मिला पिछले 2-3 महिने में कि इसको स्ट्राइक को खतम करवाओ मैं आपको थोड़ा पताना चाहता हूँ 23 फरवरी को हमारी पूरी कैबिनिट एलजी साब से मिली कि एलजी साब इस स्ट्राइक को खतम कराओ उन्होंने का मुझे एक हफते का टाइम दो मैं खतम कराता हूँ उन्होंने कुछ ने किया फिर 26 फरवरी को मनीश से सोधिया जी ने चिठ्थे लिखी 18 फ़रवरी को फिर मैं परसनली मिला जिसाब से मैं ने पूचा जिए आपने एक फ़ Garrlde 현MM मंगा त 메ं गया एल जिसाब एक और फ़분 दो फिर 28 फ़लवरी को मनिज से सोधिया जिने एक और चिथ्थे लखी फिर अगले दिन क्या हुआ, LJ साब ने का, मेंने को एक और हुटे का टाइम तो, पिर 28 भर्वरी को Manish जो दिया जी ने एक और चित्थे लिखिये, फिर अगले दिन एक मार्ज को मैंने फिर एक और चित्थे लिख 근री फिर सोला मही को मैं फिर अब क्या हुआ उन्होंने का एक और हफता दो मैं आप कुछ करता हूं। हमने का जी इस तरह से काम नी चलेगा और आपको रिटन डिरेक्शन जारी करने पड़ेंगे आदेश देने पड़ेंगे अफसरों को कोई भी हरतान इल्लीगल है वो काम पे लोटो तो उन्होंने रिटन आदेश देने से मना कर दिया अब कहते हैं मैं समझाओंगा हूं। जी समझा लो चौबिस मही को फिर तीनों मंत्री सतिंदर जैन गोपाल रहा है और मनेश सुधिया जी अल्जी साब से मिले उन्होंने का जी सारे अफसर हमारे पास आख के कह रहे हैं कि हम काम पे लौटना चाहते हैं हमें धंकिया मिल रही हैं एल्जी हाउस से हमें धंकिया देके कहा जा रहा है कि खबरदार जो तुम स्ट्राइक तुम लोगोंने ख़तम की तो उन्होंने का जी एल्जी हाउस एक तरह से स्ट्राइक करवा रहा है यह हमने एल्जी साब को भी बताया हुआ है एल्जी साब ने का ने यह गलत है मैं एक हफता दो मैं बात करता हूँ फिर एक हफ्ता दिया, फिर साथ जून को फिर ये तीनों मंत्रिया के एलजी साब से मिले, फिर एलजी साब ने का एक हफ्ता दो, इसका ले स्ट्राइक खतम नि कराना चारे वो, तो कल हम उन से दुबारा मिले थे, हम ने का जी अब तो स्ट्राइक खतम करवा के जाएंगे हम पैसे लेता है, कम तोलता है, कम समान देता है, मिलावट करता है। तो हमने सोचे हैं, ये राशन के दुकाने बंद कर दी जाएं। अब हर आदमी के घर उसका जितना राशन बनता है, वो बोरी में पैक करके उसके घर भिजवा दिया जाएं। इससे उसको राशन मिल जाए करेगा और इसमें सारे मिचोलिये खतम, बड़ी इच्छी स्कीम है, जो भी सुनता है कहता है ये तो बिल्कुल करांटी कारी स्कीम है, इसको एल जी साब मना कर रहे हैं, और कल जब हम शान को मिले उन्होंने बिल्कुल मना कर दिया बोले इसकी त लेकिन एल जी साब नहीं मने हैं, तो हम यहाँ बैठे हैं, अपने लिए नहीं बैठे, आप लोगों के लिए बैठे हैं, दिल्ली के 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 लोगों के